Hello friends, welcome to the channel. Friends, Google Chrome में कुछ नए अपडेट आए हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ चार से पाँच अपडेट आए हैं, यूज़फुल अपडेट हैं। तो मैं आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ इस बारे में। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, काफ़ी काम की अपडेट्स आपके लिए हो सकती हैं। दोस्तों, अगर आपका Google Chrome update नहीं है तो पहले सबसे पहले उसे अपडेट कर लीजिए। आपको जाना होगा सेटिंग्स में, उसके बाद यहाँ पर आप अबाउट chrome देख रहे होंगे, इस पर क्लिक करना होगा। तो आपको यहाँ पर आपका Google Chrome update है कि नहीं वो दिखा देगा। ठीक है, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ क्या अपडेट आया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो प्रोडक्टिविटी है आप इसे बढ़ा सकते हैं। कैसे, आप यहाँ पर देख सकते हैं अब टैब पर कुछ नए ऑप्शन आ गए हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर कोई टैब पर क्लिक करता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मुझे दिखते हैं। New tab to the right, add tab to reading, new group, move tab to new window. तो आप यहाँ पे इस टैब को अपने अनुसार कस्टमाइज़ कर सकते हैं। एक तो ये है, इसे पिन कर सकते हैं, डुप्लीकेट कर सकते हैं, रीलोड कर सकते हैं, साइट को म्यूट कर सकते हैं और क्लोज भी कर सकते हैं। ठीक है, अब दूसरा अपडेट क्या है? दूसरा अपडेट है, अब आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे टॉप टू राइट कॉर्नर, यहाँ पर आप अपने जो हिस्ट्री है उसे सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर दिखाएगा कि कौन से टैब ओपन है और कौन-कौन से क्लोज हैं। जो क्लोज टैब होंगे, अगर आप अपने हिस्ट्री जो है उसको सर्च करके देखना चाहते हैं कि आपने प्रीवियस टाइम पे क्या सर्च किया है, तो आपको हिस्ट्री पे जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको यहीं से पता लग जाएगा और यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं और वो निकल के सामने आ जाएगा। जैसे मैं एप्पल सर्च करता हूँ तो मैंने एप्पल सर्च किया हुआ है तो यहाँ पर निकल के आ गया है। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। अब यहाँ पर आप अपने Google Chrome में ही पासवर्ड को मैनुअली सेव कर पाएंगे। साइट पे जाएंगे, और कैसे करना है वो भी बता देता हूँ आपको। यहाँ पर आप अपना यूज़र नेम और पासवर्ड सेव कर सकते हैं। हालांकि मैं ये रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप अपना पासवर्ड सेव करें, बट अगर आपके लिए ज़रूरी है और आप सेव करते हैं या करना चाहते हैं तो ये कर सकते हैं। आपको उसके लिए क्या करना है, सेटिंग्स में चले जाना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर ऑटो फिल में जाना है और पासवर्ड मैनेजर में जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने भी एक साइट का पासवर्ड सेव करा है, को यूट्यूब का ही है, यूट्यूब अकाउंट का ही है। तो अगर आप दूसरे साइट का पासवर्ड भी सेव करना चाहते हैं तो यहाँ पर ऐड करेंगे, वो साइट डालेंगे, यूज़र नेम डालेंगे और पासवर्ड डालेंगे और सेव कर देंगे। ठीक है, ये भी कर सकते हैं, ये भी काफ़ी अच्छा अपडेट है। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपने कोई भी साइट खोली, जैसे मैं कोई भी साइट खोल लेता हूँ, यहाँ पर अब आपको google लेंस का सपोर्ट भी मिलेगा। आप राइट क्लिक करते हैं किसी भी इमेज पर तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ओपन न्यू टैब आया है। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे जाएंगे तो search image with Google lens, तो ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। जैसे आप अब तक अपने एंड्रॉयड फ़ोन में देखते थे आपको google लेंस का सपोर्ट मिलता था, तो अब यहाँ पर आप इमेजेस को google लेंस के ज़रिए सर्च भी कर सकते हैं। ठीक है, अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट अपडेट की तरफ। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको अपने हिस्ट्री में जाना है। मैं भी यहाँ पर कंट्रोल हिस्ट्री कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप हिस्ट्री पर जाते हैं तो यहाँ पर आपको सर्च का ऑप्शन मिलेगा और अब आप यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं। ठीक है, सर्च करके वो चीज़ पहले की जो प्रीवियस सर्चेज हैं उनको आप यहाँ पर दोबारा से सर्च कर सकते हैं। और दोस्तों आप नेक्स्ट अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये है, अब आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है protect yourself online with safety check. तो google chrome अब आपको आपके सिक्योरिटी के बारे में भी और अधिक अच्छे तरीके से बता देगा। आपको क्या करना है, सेटिंग्स में जाना है, प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में जाना है। तो अगर आपको कोई भी पासवर्ड कॉम्प्रोमाइज्ड होगा या वहाँ पर कोई दिक्कत होगी तो आपको यहाँ पर ऑप्शन में आ जाएगा, जैसा कि यहाँ पर दिखाया गया है। ठीक है, आपके पासवर्ड के बारे में आपको यहाँ पर बता दिया जाएगा, तो आप उसे भी चेंज कर सकते हैं या फिर वहाँ से हटा सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर अब जो सर्चेज हैं, जो शेयरिंग का ऑप्शन है, अगर आप कोई लिंक शेयर करते हैं तो आप कैसे कर पाएंगे। जैसे कि ये इस पेज का मैं लिंक शेयर करना चाहता हूँ तो यहाँ पर ऑप्शन है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आ जाते हैं, copy link, create QR code, screen cast वगैरह वगैरह के। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छे ऑप्शन आप आ जाते हैं। ठीक है, और फ्रेंड्स google chrome का नेक्स्ट और लास्ट अपडेट है कॉपी लिंक टू हाईलाइट। जैसा कि यहाँ पर चलते हैं, आप यहाँ पर देख पाएंगे, आप किसी भी चीज़ को कॉपी करते हैं जैसे इस तरीके से, और वहाँ पर राइट क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर कॉपी लिंक टू हाईलाइट का ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, और वहाँ पर वो चीज़ कॉपी, वो, वो चीज़ हाईलाइट हो जाएगी, तो उसे आप फिर कॉपी करके शेयर भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से काफ़ी अच्छे यूज़फुल अपडेट्स आए हुए हैं। आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा, और ये अपडेट आपके कुछ काम के हैं या नहीं ये भी ज़रूर बताएं।